टॉपिक कहाँ छोड़े?
Sir when delta H and delta S are negative बताने वाले थे।
अच्छा अच्छा, वो कंडीशंस हम लोग देख रहे थे ना। चलो ठीक है, तो स्टार्ट कर रहे हैं उसको फिर से वो टॉपिक। ठीक है, ये रिलेशन तुम लोग को एक बताए थे कि delta G is equal to delta H minus T delta S बताए थे, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर को हम लोग कांस्टेंट रखते हैं। आवाज आ रहा है या नहीं?
Yes sir.
हाँ, तो यहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट है हमारा। डेल्टा जी हो गया ये Gibbs free energy, change in Gibbs free energy, delta H हो गया चेंज इन एंथैल्पी, और डेल्टा एस हो गया चेंज इन एंट्रोपी। तो ये रिलेशन के हेल्प से जो है ना, ये एक्चुअली ये रिलेशन के थ्रू हम लोग डेल्टा जी का वैल्यू निकालते हैं, जो कि एक्चुअली एक फाइनल क्राइटेरिया है जो कि हम लोग का हेल्प करता है स्पॉन्टेनिटी, किसी भी रिएक्शन का स्पॉन्टेनिटी डिसाइड करने में। क्योंकि डेल्टा एच और डेल्टा एस में हम लोग देख रहे थे कि वो सारे केसेस में वैलिड नहीं हो रहा था। लास्ट क्लास में बताए भी थे कि जनरली स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच जो होना चाहिए वो लेस देन जीरो होना चाहिए, लेकिन सारे केसेस में वो वैलिड नहीं था। बहुत सारे रिएक्शंस ऐसे देखे हम लोग जिसमें कि delta H greater than zero था, फिर भी वो प्रोसेस स्पॉन्टेनियस था। उसी तरह एंट्रोपी वाला भी केस था, डेल्टा एस जो है जनरली स्पॉन्टेनियस के लिए बोले थे कि एंट्रोपी बढ़ना चाहिए, मतलब delta S must be greater than zero, should be greater than zero, but बहुत सारे केसेस में एंट्रोपी घट रहा था लेकिन फिर भी वो प्रोसेस स्पॉन्टेनियस था। तो वहां पे वो दोनों डेल्टा एच और डेल्टा एस जो है ये दोनों मतलब फुल प्रूफ क्राइटेरिया नहीं है। फुल प्रूफ बोलने का मतलब कि वो सारे केसेस में वैलिड नहीं होगा, लेकिन डेल्टा जी जो हम लोग यूज करेंगे ये एक फाइनल ऑप्शन होगा, फाइनल क्राइटेरिया होगा जो कि सारे केसेस में वैलिड होगा। तो डेल्टा जी के साइन से हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि कोई भी प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है या नहीं। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि final criteria to decide spontaneity of a reaction. ठीक है, तो इसमें बोलते हैं कि यहाँ डेल्टा जी अगर लेस देन जीरो आ गया, नेगेटिव वैल्यू अगर आया, तो ये प्रोसेस क्या होगा, स्पॉन्टेनियस या नॉन स्पॉन्टेनियस? बताओ। डेल्टा जी अगर लेस देन जीरो है तो क्या होना चाहिए बताओ, ये बताए भी थे लास्ट क्लास में।
Spontaneous.
Spontaneous.
ये हो गया स्पॉन्टेनियस। और डेल्टा जी अगर ग्रेटर देन जीरो मतलब ये प्रोसेस होना चाहिए नॉन स्पॉन्टेनियस।
ठीक है। तो अब ये delta G less than zero होगा या ग्रेटर देन जीरो होगा, वो किसके साइन पे डिपेंड करेगा, डेल्टा एच के साइन पे और डेल्टा एस के साइन पे ऑब्वियसली, क्योंकि टेम्परेचर यहाँ देखो, टेम्परेचर हम लोग केल्विन में पुट करते हैं, तो टेम्परेचर तो हमेशा पॉजिटिव होने वाला है, टेम्परेचर नेगेटिव तो हो नहीं सकता। केल्विन में पुट करेंगे तो केल्विन में जब भी टेम्परेचर पुट करते हैं तो हमेशा कोई पॉजिटिव वैल्यू ही रहता है। तो depending on the signs of delta H and delta S, ये डेल्टा जी जो है वेरी कर सकता है, ठीक है। तो हम लोग वही सारा केसेस लेते हैं यहाँ पे, depending on the signs of delta H and T delta S, ठीक है, इन दोनों के साइन पे डिपेंड, क्योंकि देखो जो डेल्टा एच का साइन पॉजिटिव या नेगेटिव दोनों हो सकता है और डेल्टा एस का भी साइन पॉजिटिव या नेगेटिव दोनों हो सकता है, ठीक है। और टी डेल्टा एस मतलब टेम्परेचर से मल्टीप्लाई करोगे तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डेल्टा एस का जो साइन होगा टी डेल्टा एस का भी वही साइन होगा, क्योंकि टेम्परेचर तो हमेशा पॉजिटिव ही रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखना, हम सबसे पहला केस ले रहे हैं, फर्स्ट केस, इसमें ले रहे हैं हम लोग when both delta H and T delta S are negative, ठीक है, ये ध्यान रखना, जब डेल्टा एच भी नेगेटिव है और टी डेल्टा एस भी नेगेटिव है, तो इस केस में बताओ, इस केस में पहला हम लोग ले रहे हैं इसमें delta H is greater than T delta S, तो इस केस में बताना तुम लोग कि डेल्टा जी क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो आएगा या लेस देन जीरो आएगा। रिलेशन यूज करो, delta G is equal to delta H minus T delta S है।
आवाज नहीं आ रहा है क्या? Hello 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 hello,
Yes sir.
बोल रहे हैं कब से आवाज नहीं आ रहा है?
सर अभी कटे थे आप थोड़ा सा।
अरे यार हम नहीं काटते हैं वो, पता नहीं। चलो रुको एक मिनट, स्क्रीन दिख रहा है अभी? स्क्रीन दिख रहा है?
यस सर, दिख रहा है।
हाँ, अब ये बताना, पहला वाला केस यहाँ तक लिख चुके हो तुम लोग? यहाँ तक नोट डाउन किए हो?
Yes sir.
हाँ, तो ये हम पूछ रहे थे पहले वाले केस में देखो डेल्टा दोनों नेगेटिव है, डेल्टा एच और टी डेल्टा एस दोनों नेगेटिव है, और यहाँ पे हम लोग पहला कंडीशन लगा रहे हैं कि delta H greater than T delta S। तो इस केस में हम पूछ रहे हैं डेल्टा जी क्या होगा बताओ, ग्रेटर देन जीरो या लेस देन जीरो? बताओ तो कोई भी वो कंडीशन अप्लाई करके बताओ डेल्टा जी क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो या less than zero?
Less than zero.
हम्म तो इस केस में delta G will be less than zero, और डेल्टा जी अगर लेस देन जीरो है तो ये प्रोसेस क्या हो जाएगा, स्पॉन्टेनियस। समझ में आया? देखो कैसे delta G less than zero आया, क्योंकि दोनों नेगेटिव है ना, डेल्टा एच भी नेगेटिव है, टी डेल्टा एस भी नेगेटिव है, तो ये तो नेगेटिव रहेगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग अगर बात करें तो ये तो नेगेटिव हो जाएगा और टी डेल्टा एस भी नेगेटिव है, तो टी डेल्टा एस नेगेटिव है तो ये आगे माइनस साइन है, तो माइनस और इंटू माइनस, तो ये दोनों मिलके प्लस हो गया, तो ये तो ओवरऑल ये पूरा पॉजिटिव हो गया यहाँ पे। समझ में आ रहा है? अब देखो डेल्टा एच जो है इसका वैल्यू टी डेल्टा एस से बड़ा है, तो मतलब नेगेटिव वाला वैल्यू जो है वो पॉजिटिव से ग्रेटर है। तो ओवरऑल जब यहाँ पे ओवरऑल हम लोग डेल्टा जी का साइन देखेंगे तो डेल्टा जी का साइन क्या आने वाला है, ओवरऑल नेगेटिव आने वाला है। समझ रहे हो बात? अगर नेगेटिव ग्रेटर देन पॉजिटिव है तो ओवरऑल क्या आएगा, नेगेटिव ही आएगा ना साइन।
Hello,
Yes sir.
तो ओवरऑल नेगेटिव आ गया, मतलब delta G is less than zero, और डेल्टा जी अगर लेस देन जीरो रहता है तो वो प्रोसेस क्या हो जाता है, स्पॉन्टेनियस। बात समझ में आया यहाँ तक? इसी में अगर हम लोग सेकंड केस लेते हैं, delta H is less than T delta S, इस केस में बताना तो डेल्टा जी क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो या less than zero?
Greater than zero.
हम्म अब हो जाएगा ये ग्रेटर देन जीरो, और इस केस में प्रोसेस क्या हो जाएगा, ये अब नॉन स्पॉन्टेनियस। ठीक है, एक और केस इसमें ले सकते हैं हम लोग, delta H equal to T delta S अगर हो गया तो इस केस में डेल्टा जी क्या होगा बताओ, बोलो।
Zero.
Delta G equal to zero. और ये वाला कंडीशन हम लोग यूज करते हैं ना for a reversible process at equilibrium. कोई रिवर्सिबल प्रोसेस अगर होगा और वो इक्विलिब्रियम कंडीशन पे होगा तभी हम लोग ये रिलेशन यूज करेंगे कि जब भी कोई भी रिवर्सिबल प्रोसेस इक्विलिब्रियम पे रहता है तो उस केस में उसका delta G equal to zero होता है for a reversible process at equilibrium. ठीक है, तो कोई भी रिवर्सिबल प्रोसेस अगर इक्विलिब्रियम में है तो उसका delta G equal to zero हो जाएगा। ठीक है, तो ये हम लोग पहला केस ले, ले रहे थे। जल्दी फटाफट इसको नोट करो, फिर सेकंड केस पे जाएंगे। हो गया? हो गया,
यस सर, लिख लिए।
चलो case number two. Case number two में हम लोग देख रहे हैं, इसमें है हमारा when delta H and T delta S both are positive। ठीक है, डेल्टा एच और टी डेल्टा एस दोनों पॉजिटिव है, तो इस केस में देखो पहला कंडीशन हम लोग अप्लाई करेंगे, delta H is greater than T delta S। अब इसमें तुम लोग बताओ डेल्टा जी क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो या लेस देन जीरो? दोनों पॉजिटिव है तो
Sir greater than zero.
हम्म तो इस केस में हो गया delta G is greater than zero और ये प्रोसेस कहलाएगा नॉन स्पॉन्टेनियस। ये प्रोसेस हो जाएगा नॉन स्पॉन्टेनियस। ठीक है, इसमें सेकंड केस अगर लें हम लोग, delta H is less than T delta S, तो इसमें क्या हो जाएगा, delta G
Less than zero.
less less than zero और ये प्रोसेस हो जाएगा स्पॉन्टेनियस। और यहाँ भी ले सकते हैं इक्वल टू अगर हो गया तो वो इक्विलिब्रियम कंडीशन है, delta G is equal to T delta S। तो अगर ये दोनों इक्वल हो गया तो उस केस में delta G equal to zero और ये प्रोसेस क्या है, इक्विलिब्रियम पे है, रिवर्सिबल प्रोसेस एट इक्विलिब्रियम के लिए ये कंडीशन हो गया। ठीक है, तो सिंपल सा चीज है, इसको रिलेट कर सकते हो आसानी से तुम लोग। जैसे एक और कंडीशन हम लोग लेते हैं कि when delta H is negative and T delta S is positive. समझ में आ रहा है, डेल्टा एच नेगेटिव है और टी डेल्टा एस जो है ये पॉजिटिव है, तो इस केस में कैसे करेंगे बताओ। इस केस में जो डेल्टा जी होगा ये बताना क्या होगा। डेल्टा एच नेगेटिव है, टी डेल्टा एस पॉजिटिव है, तो डेल्टा जी क्या होगा बताओ बताओ। हेलो,
ज्यादा कौन है सर?
ज्यादा से क्या मतलब है इसमें, ज्यादा का कोई फर्क पड़ेगा क्या? अरे डेल क्या तुम लोग कर रहे हो, delta H minus T delta S है, ये भी नेगेटिव है, डेल्टा एच नेगेटिव है और टी डेल्टा एस पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव इंटू नेगेटिव, तो ये भी ओवरऑल क्या हो जाएगा, नेगेटिव ही रहेगा ना। जब मल्टीप्लाई होगा आगे नेगेटिव से तो ये भी तो नेगेटिव ही हो जाएगा, बताओ।
Yes sir.
तो ये भी नेगेटिव और ये भी नेगेटिव, अब ये दोनों मिलके क्या करेगा, डेल्टा जी को और भी तो नेगेटिव करेगा। बताओ, दोनों चीज सपोर्ट कर रहा है कि डेल्टा जी नेगेटिव हो जाए, डेल्टा एच भी सपोर्ट कर रहा है, टी डेल्टा एस भी सपोर्ट कर रहा है डेल्टा जी को लेस देन जीरो करने में, कर रहा है या नहीं?
कर रहा है ना, दोनों फैक्टर सपोर्ट कर रहा है डेल्टा जी को लेस देन जीरो करने में, एंथैल्पी वाला भी फैक्टर और एंट्रोपी वाला भी फैक्टर। तो इस केस में delta G will be highly negative. Delta G का जो वैल्यू होगा ये बहुत ही ज्यादा नेगेटिव होगा, क्योंकि यहाँ पे दोनों फैक्टर सपोर्ट कर रहा है, एंट्रोपी और एंथैल्पी दोनों फैक्टर सपोर्ट कर रहा है ताकि वो डेल्टा जी का वैल्यू जो है वो लेस देन जीरो हो जाए। तो इस इस टाइप के प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं हाईली स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। ठीक है, जहां पर दोनों फैक्टर सपोर्ट करेगा तो वो वो प्रोसेस जो होगा बहुत ही ज्यादा स्पॉन्टेनियस होगा, हाईली स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। समझ में आ रहा है बात? हेलो, बात समझ में आया कि?
Yes sir.
ठीक है, तो दोनों फैक्टर यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है, एंथैल्पी वाला भी फैक्टर और एंट्रोपी वाला भी फैक्टर। तो इस केस में डेल्टा जी बहुत ही ज्यादा नेगेटिव होगा और इसको हम लोग हाईली स्पॉन्टेनियस प्रोसेस बोल सकते हैं। जैसे इसमें इस टाइप के क्वेश्चन पूछे, लिख लिए हो इसको क्या? नोट करो फटाफट।
यस सर, लिख लिए।
हम्म चलो अब यहाँ देखना, जैसे एक क्वेश्चन दे रहा है, एक रिएक्शन दिया गया है ए से टू बी प्लस सी और इसका डेल्टा एच का वैल्यू है थर्टी किलोजूल पर मोल और डेल्टा एस का वैल्यू है सिक्सटी जूल पर मोल केल्विन। तुमको फाइंड आउट करना है यहाँ पे, find out the temperature above which the reaction becomes spontaneous। ठीक है, चलो करो तो, सिंपल सा क्वेश्चन है।
हो गया? बन गया। बन गया क्या तुम लोगों को? आंसर आ गया? हेलो हेलो, आवाज आ रहा है आदित्य?
Yes sir.
Answer आ गया?
No sir, answer नहीं आया।
किसी का बना है तो बताओ, जिसका बना है, किसी से बना?
अरे हाँ या नहीं बताना है।
Sir temperature more than five hundred kelvin होगा क्या?
हाँ हाँ, temperature will be more than five hundred kelvin, सही है। चलो देख लो एक बार क्वेश्चन में क्या है, तुम लोग को रिलेशन बताए हैं। डेल्टा, अगर कोई भी प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होना है तो उसका delta G must be less than zero, ठीक है। तो डेल्टा जी का रिलेशन क्या बताया, delta G is equal to, ये बताया गया है ना कि delta G is equal to होता है delta H minus T delta S, ठीक है। और स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए क्या होना चाहिए कि delta G should be less than equal to zero, should be less than zero, है ना। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि delta H minus T delta S should be less than zero, यही तो है। और यहाँ पे हमको टेम्परेचर निकालना है, डेल्टा एच उसको लिख सकते हैं, इसको इधर ले जाओगे तो delta H should be less than T delta S. तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि temperature should be greater than delta H by delta S, यही तो कंडीशन आ गया फाइनली। अगर प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होना है तो उसका टेम्परेचर जो है delta H by delta S से ज्यादा होना चाहिए, यही होगा ना, बताओ।
Yes sir.
अब ये बताना, अब दोनों का वैल्यू दिया हुआ है यहाँ पे, डेल्टा एच का वैल्यू देखो कितना दिया हुआ है, थर्टी किलो जूल पर मोल है और ये जूल में है, तो दोनों का एक यूनिट में कन्वर्ट कर लो। ये किलो जूल में है तो इसको थर्टी वन थाउजेंड कर देंगे हम लोग, तो ये जूल पर मोल आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखो ये thirty into one thousand joule per mole और नीचे है डेल्टा एस है sixty joule per mole kelvin, sixty joule per mole kelvin. तो ये देखो कितने टाइम से कट जाएगा, ये दो बार में कटा और ये फाइव हंड्रेड। तो यहाँ से सॉल्व करोगे temperature must be greater than equal to क्या हो जाएगा, टेम्परेचर फाइव हंड्रेड केल्विन से ज्यादा होना चाहिए। तो अगर ये प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होना है तो टेम्परेचर जो होना चाहिए फाइव हंड्रेड केल्विन से ज्यादा होना चाहिए। बात समझ में आया? सिंपल सा क्वेश्चन है, हो गया ना?
Yes sir.
अभी भी किसी को दिक्कत है क्या? बोलो बोलो जल्दी।
No sir.
चलो दिक्कत नहीं है, तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसमें बहुत जगह देखोगे जैसे हम लोग डेल्टा जी यूज करते हैं तो यह है गिब्स फ्री एनर्जी चेंज, ठीक है, ये है, इसको बोलते हैं हम लोग गिब्स फ्री एनर्जी चेंज, ठीक है, डेल्टा जी। अब इसी में एक देखोगे बहुत जगह लिखा हुआ है डेल्टा जी not, तो ये नॉट का मतलब क्या हुआ? तो नॉट जो यूज करते हैं ये स्टैंडर्ड कंडीशन में यूज करते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं standard Gibbs free energy, standard Gibbs free energy. अब ये स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी का मतलब क्या हुआ कि अगर डेल्टा जी, ये जो गिब्स फ्री एनर्जी, अगर हम लोग इसको स्टैंडर्ड कंडीशंस पे मेजर करें तो उस समय जो डेल्टा जी आएगा, उस समय जो change in Gibbs free energy आ रहा होगा उसी को हम लोग डेल्टा जी not से रिप्रेजेंट करते हैं। ये स्टैंडर्ड कंडीशन है क्या? तो स्टैंडर्ड कंडीशन में जो टेम्परेचर होना चाहिए ना, ये रूम टेम्परेचर होना चाहिए, मतलब दो सौ अट्ठानवे केल्विन, और यहाँ पे जो प्रेशर होना चाहिए एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये वन ए टी एम का होना चाहिए। तो ये दोनों कंडीशंस अगर हैं, इन्हीं को हम लोग स्टैंडर्ड कंडीशंस बोलते हैं। तो अगर हम लोग स्टैंडर्ड कंडीशंस पे गिब्स फ्री एनर्जी को मेजर कर रहे हैं तो वो डेल्टा जी not आ जाएगा। उसी तरह डेल्टा एच not हो गया, बहुत जगह देखोगे एंथैल्पी के टर्म में भी बोल सकते हैं डेल्टा एच not, तो ये हो गया स्टैंडर्ड एंथैल्पी चेंज, ठीक है, ये भी स्टैंडर्ड कंडीशंस पे हो गया स्टैंडर्ड एंथैल्पी चेंज। तो स्टैंडर्ड कंडीशन में क्या होता है, रूम टेम्परेचर होना चाहिए और एटमॉस्फेरिक प्रेशर वन ए टी एम होना चाहिए। इसी तरह डेल्टा एस not आएगा, तो डेल्टा एस not ये भी स्टैंडर्ड एंट्रोपी चेंज हो गया, ठीक है, तो उसमें नॉट लग जाता है आगे, और कोई बात नहीं है। अगर नॉट लगा हुआ है तो इसका मतलब वो कंडीशंस उसके लिए फिक्स्ड है कि वो जो चेंज दिया हुआ है वो रूम टेम्परेचर टेम्परेचर पच्चीस और प्रेशर वन ए टी एम पे दिया गया है। बात समझ में आ रहा है? तो इसको जल्दी फटाफट लिखते जाओ। हेलो।